हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और पूर्ण स्वस्थ होंगे। आज मेरा जो टॉपिक है वो खुशियों की तलाश के बारे में ही है। मैं आप लोग से कुछ बातें शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, ऐसा कि हम सब समझते हैं कि जो व्यक्ति इस संसार में आया है उसको खुश रहने का अधिकार है, लेकिन हम लोगों ने खुद के जीवन को इस तरह से बना लिया है कि खुशी तो हमें बहुत दूर की चीज़ दिखाई देती है। हम लोगों ने अपनी ज़िंदगी को, अपने को इस तरह का बना लिया है कि खुशी को पाने के लिए हमें बहुत कोशिश करते हैं और सोचने के बाद भी वो हमें मिल नहीं पाती। अगर एक इच्छा पूरी होती है तो थोड़े समय के लिए हमें खुशी प्राप्त होती है, पर कुछ समय बाद दूसरी इच्छा पूरी करने में हम लग जाते हैं। दोस्तों, एक खुशहाल ज़िंदगी की तलाश में हम अपनी पूरी उम्र तरह-तरह की कोशिश करने में निकाल देते हैं, पर हम ये अक्सर भूल जाते हैं कि ज़िंदगी में खुशियाँ तलाश करनी नहीं पड़ती, वो तो नेचुरली हमारे आसपास ही होती हैं, पर हमारे सोचने का दायरा जो हमें हमेशा इधर-उधर के मोह माया के भ्रम में भटकाता रहता है और हम इन्हीं खुशियों की तलाश करते करते ऐसे ही सारी उम्र बिता देते हैं। दोस्तों, खुशियों का कोई अस्तित्व नहीं होता है, वो हमारे चारों तरफ होती हैं, पर हमें महसूस करने की बस हमारे नज़रिए पर, हमारी चीज़ों को देखने और समझने की सोच पर निर्भर करती हैं। वैसे सही कहा जाए तो खुशी पाना इतना कठिन नहीं है जितना हम लोगों को लगता है। खुशियाँ तो हमारे चारों ओर मौजूद हैं, बस उन्हें पहचान कर गले लगाने की देर है। यदि खुशियाँ हमारे पास नहीं आती तो क्या हुआ, हम तो खुशियों के पास जा सकते हैं। हमें आपसे कुछ ऐसी ही बातें शेयर करनी है जिन्हें अपनाकर हम सब अपने जीवन में खुशियों को पा सकते हैं। तो सबसे पहले हमको ये देखना है कि खुशी क्या होती है। खुशी वो है जिसे शब्दों में वर्णन करना मुश्किल है। खुशी को केवल महसूस किया जा सकता है। एक अच्छा जीवन जीने के लिए खुश होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन दुर्भाग्य से ज़्यादातर लोगों के जीवन में खुशियाँ गायब हो चुकी हैं। इस संबंध में लोगों के भिन्न-भिन्न मत हैं। कुछ लोग खुशी को पैसे में ढूंढते हैं, कुछ लोग प्यार में महसूस करते हैं और कुछ को खुशी और संतुष्टि तब महसूस होती है जब वो अपने प्रोफेशन में अच्छा काम करते हैं।
यदि हम खुशी में रहने के लिए अपने दिमाग को प्रशिक्षित करते हैं तो वो उसी तरह रहना सीख जाएगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारा मन जो कुछ भी कहता है या करता है, उसको हमारे दिमाग वही मानता है, लेकिन ये उतना आसान नहीं है। हम समय समय पर खुशी का अनुभव कर सकते हैं, लेकिन इस अवस्था में बने रहने के लिए महीनों या साल भी लग सकते हैं।
खुशी को आकर्षित करने के तरीके। दोस्तों, सबसे पहले हमें, हम सबको अपनी तुलना दूसरों से कभी नहीं करनी चाहिए। हमारे पास जो कुछ भी है, जितना भी है, हमें उसी में खुश रहने की कोशिश करनी चाहिए। तुलना कंपैरिजन करने से खुशियाँ नहीं मिलती, बल्कि जो हम हैं और जो हमारे पास है उसी में संतुष्ट रहकर हमको हमारी खुशियाँ मिल जाएंगी। हमारे साथ जीवन में जो भी घटनाएं हुई हैं, यदि हम हमेशा उसके सकारात्मक पहलू पर ध्यान देंगे, अर्थात हमेशा पॉजिटिव ही सोचेंगे, तो खुशियाँ ज़रूर हमारे पास चली आएंगी। हमको हमेशा एक का उन कामों की लिस्ट बना लेनी चाहिए जिसको करने से हमें खुशी मिलती है और हमें उन कामों को प्रतिदिन करना चाहिए। इससे क्या होगा कि हमारा मन उन कामों में लगा रहेगा और ये काम हमें खुशियों से भी भर देंगे। हम हमेशा उन लोगों से मिलें जिनके मिलने से हमें खुशी महसूस होती है। दोस्तों, आज मैं आपको ज़िंदगी में खुशियों को प्रेरित करने वाली एक बेहतरीन कहानी लेके आई हूँ आपके सामने, जिससे आपको अपनी ज़िंदगी में खुशियों के महत्व का एहसास होगा। तो आइए हम शुरू करते हैं आज की ये प्रेरणादायक कहानी, खुशियों की तलाश। ये इटली की एक प्रसिद्ध लोक कथा है। राजा गिफोर्ड एक शांतिपूर्ण और शक्तिशाली राज्य में शासन करते थे। उनकी प्रजा उन्हें पूजती थी और उन पर पूर्ण विश्वास करती करती थी। वहाँ के सभी लोग बहुत खुश और सुखी थे। राजा का एक जवान बेटा था जिसका नाम जुनाश था। वो बहुत बुद्धिमान, प्रभावशाली और खूबसूरत था। जोनाश कुछ दिनों से बहुत उदास और अप्रसन्न था। काफ़ी कोशिश के बाद भी राजा समझ नहीं पा रहे थे कि उनका बेटा हर समय इतना दुखी क्यों रहता है। जोनाश हर वक्त अपने कमरे की खिड़की खिड़की से उदास आंखों से बाहर देखता रहता। उसे अपने आसपास घट रही घटनाओं में कोई दिलचस्पी नहीं थी। महल के बड़े बड़े समारोह और त्योहारों, उत्सवों पर भी वो नहीं जाता था। राजा गिफोर्ड बहुत दिनों तक ये सहन नहीं कर पाए और उन्होंने अपने बेटे से इसकी परेशानी पूछने का निर्णय किया। राजा ने पूछा, जोनाश, कौन सी बात है जो तुम्हें इतना परेशान कर रही है? तुम्हारे पास किस चीज़ की कमी है? कुछ समय से तुम खुश नहीं हो। मुझे बताओ, मैं तुम्हारी मदद करने की कोशिश करूंगा। राजकुमार चुप रहा और उसने सिर्फ अपने कंधे उचका दिए। क्या किसी लड़की से तुम प्यार करने लगे हो? महल में भटकने के बजाय उसके लिए अपने प्यार को दिखाने की बहुत तरीके हैं। नहीं पिताजी, ये लड़की की बात नहीं है। सच में मैं भी नहीं जानता कि मैं इतना दुखी क्यों हूँ। मैं खुश रहना चाहता हूँ, लेकिन नहीं जानता ऐसे कैसे करूँ।
राजा को उसकी बातें समझ नहीं आई, पर वो बस इतना जानते थे कि यदि राजकुमार ऐसे ही दुखी रहा तो वह जीवित नहीं रह पाएगा। राजा को यह महसूस होने लगा कि उसके पुत्र को वैद्य की ज़रूरत है। उस, उसने अपने सबसे अच्छे वैद्य, ज्योतिष और विद्वान के लिए ये कहलवा कहला कर भेजा कि वह बैठकर ये तय करें कि स्थिति में क्या किया जाना चाहिए। लगातार तीन दिनों के तक बातें करने के बाद ज्योतिष ने एक हल निकाला। मुख्य ज्योतिष जो कलो ने कहा, महाराज, हमने इस विषय पर काफ़ी विचार किया है। अपने राजकुमार को इस स्थिति से निकालने के लिए हमें एक ऐसा व्यक्ति की तलाश है जो पूरी तरह से सुखी हो, जो जीवन से पूरी तरह से संतुष्ट हो। राजा थोड़ा चौंके और सोचने लगे और बोले, हाँ, मुझे एक संतुष्ट और सुखी व्यक्ति को ढूंढना होगा। ज्योतिष बोला, हाँ महाराज, जब आप उस सुखी व्यक्ति को ढूंढ ले तब आपको उसकी कमीज अपने बेटे के लिए खरीदनी होगी। इसके बाद सब ठीक हो जाएगा। राजा ने बहुत सोचा और अंत में तैयार हो गया इस कार्य को करने के लिए। उसने पूरे राज्य में यह विज्ञापन लगवा दिया कि जो भी एक पूरी तरह से सुखी व्यक्ति के बारे में बताएगा उसे बड़ा इनाम मिलेगा। राजा ने घोषणा की और अपने संदेशवाहकों को दूर दूर तक ऐसे व्यक्ति की तलाश में भेजा जिसकी कमीज उसके पुत्र को फिर से जीवांत बना सके। जल्दी ही राजा लोगों ने राजा से मिलने के लिए भीड़ लगाना शुरू कर दिया। राजा के सामने पहला व्यक्ति एक पुजारी आया। राजा ने उससे प्रश्न किया, क्या आप सुखी हैं? हाँ महाराज, मैं बहुत सुखी हूँ, पुजारी ने कहा। ठीक है, तो आप क्या शाही पुजारी बनना चाहेंगे? राजा ने पूछा। ये सुनकर पुजारी खुश हुआ और बोला, बिल्कुल महाराज, आपकी सेवा करने से मुझे बहुत प्रसन्नता होगी। इससे अधिक खुशी की कोई बात और नहीं हो सकती। राजा गुस्से से चिल्लाया, इससे पहले कि मैं तुम्हें जेल में डलवा दूं, तुम मेरे महल से निकल जाओ। तुम झूठे हो, तुम पूरी तरह से संतुष्ट और सुखी नहीं हो। तुम में और अधिक पाने की इच्छा है, तुम मेरे किले से निकल जाओ। तलाश जारी रही, परंतु ऐसा कोई नहीं मिला। दो हफ्ते बाद पड़ोसी राजा के बारे में सूचना मिली कि वो राजा सुखी माना जाता था। उसकी एक खूबसूरत रानी व कई राजकुमार थे। उसका कोई दुश्मन नहीं था और उसका राज्य शक्तिशाली और शांतिपूर्ण था। राजा ने यह सोचकर कि शायद अब उसकी समस्या का हल मिल जाए, अपने दूत को उसके पास भेजा। उस राजा ने दूत को बताया कि मेरे पास बहुत कुछ है जो मैं इच्छा कर सकता हूँ, पर मेरी एक यही चिंता है कि मैं जल्दी ही मर जाऊँगा और ये सब खो दूँगा। ये बात मुझे बहुत चिंतित करती है कि मैं रातों की भी चैन से नहीं सो पाता। ये सुनकर दूत को ये पता चल गया कि इस राजा की कमीज ले जाना का कोई लाभ नहीं है। दूत से उस राजा का सच जानकर राजा गिफॉर्ट फिर निराश हो गए और परेशान हो गए। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करें। उनका पुत्र का दुख कम होने का नाम नहीं ले रहा था और राजा उसके लिए कुछ नहीं कर सकता था जब तक कि उसे वह कमीज नहीं मिलती। अपने दिमाग को शांत करने के लिए राजा ने शिकार पर जाने का फैसला मैदान में उसने कुछ दूरी पर एक खरगोश पर तीर चलाया।
दिमाग किया।
तीर खरगोश को केवल छूकर निकल गया और वो जंगल में भाग गया। खरगोश का पीछा करते करते राजा अपने दल से अलग हो गया। कुछ समय खरगोश का पीछा करने के बाद राजा ने अपना इरादा बदल दिया और वो अपने दल के पास लौटने का सोचने लगा। लेकिन रास्ते में किसी चीज़ ने उसे रोक लिया। उसकी बाईं तरफ़ से एक अजीब सी आवाज़ आ रही थी। जब वो आवाज़ के पास पहुँचा तो उसने देखा एक खूबसूरत युवक पेड़ के सामने लेटा हुआ था। वह युवक पीठ के बल लेटा हुआ आसमान में तैरते बादलों को देखता हुआ सीटी बजा रहा था। राजा ने पूछा, हे युवक, क्या तुम देश के राजा के व्यक्तिगत सलाहकार पद को पर रहना चाहोगे? मैं और सलाहकार युवक आराम की मुद्रा में बैठकर अपनी टुड्डी खुजाने लगा और बोला, ये तो बहुत परेशानी वाला पद है, मेरी उसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं जैसा हूँ अच्छा हूँ। राजा का चेहरा खुशी से खिल उठा। उसने कहा, तुम ही वो सुखी व्यक्ति हो, ईश्वर का शुक्र है, आखिरकार एक पूरी तरह खुशी व्यक्ति मिला। जल्दी से खड़े हो जाओ युवक। राजा उस युवक को अपने सेवकों के पास ले गया और बोला, मेरा पुत्र अब बच जाएगा। अब अब भी मुझे मेरे बेटे के लिए उम्मीद। वो युवक की ओर मुड़कर बोला, तुम मुझसे कुछ भी मांग सकते हो, परंतु मुझे भी तुमसे कुछ चाहिए।
बची।
युवक ने विचित्र निगाहों से राजा की तरफ़ देखा और बोला, आपको मुझसे जो भी चाहिए आप ले लीजिए महाराज। मेरा पुत्र जोनाश मर रहा है और सिर्फ़ तुम ही उसे बचा सकते हो। यदि मैं तुम्हारी कमीज उसे पहना दूँ तो वो बच जाएगा। तुम थोड़ा मेरे पास आओ। राजा ने मुस्कुराते हुए युवक का कंधा थपथपाया और उसकी कमीज के बटन खोलने के लिए हाथ आगे बढ़ाए। फिर अचानक रुक गया। उसके हाथ नीचे आ गए। सुखी व्यक्ति ने कमीज ही नहीं पहनी हुई थी। राजा को एहसास हो गया कि असली खुशी किसी और से खरीदी नहीं जा सकती।
असली खुशी और संतोष अंदर से आता है और इसका, उसका इससे कोई लेना देना नहीं कि हमारे पास कितना धन है। अपने सामने खड़े युवक को जिसका जीवन उसके पुत्र के जीवन से बहुत अलग था देखते हुए महसूस किया।
राजा समझ जाते हैं कि जो खुशी होती है वो हमारे अंदर ही होती है। हमें खुशियों की तलाश अपने अंदर ही करनी चाहिए। जो चीज़ है हमारे पास में वही पर्याप्त है। तो दोस्तों, इस कहानी से हम यही निष्कर्ष पर पहुँचते हैं
कि खुशी एक पॉजिटिव फीलिंग है। जब खुशी आती है तो जीवन में प्रत्येक कार्य में मन लगता है। जीवन में कोई भी कार्य यदि सही तरीके से करना है तो खुशी के बिना नहीं हो सकता है। मेरे हिसाब से फ्रेंड्स, खुशी यदि हमें जीवन वह मिल जाए जिसे हम चाहते हैं तो उससे मिलने वाली पॉजिटिव फीलिंग्स को हम खुशी कहेंगे। अर्थात जीवन में अपनी मनपसंद चीज़ों को मिल जाने से जो पॉजिटिव फीलिंग होती है उसे ही खुशी कहा जाता है। दूसरी तरफ सेटिस्फैक्शन भी खुशी को ही कहते हैं। यदि हम अपने जीवन से संतुष्ट है तो जो अर्थात हमारे पास जो कुछ भी है उसको लेकर यदि हमारे अंदर पॉजिटिव इमोशंस आते हैं उसे भी हम खुशी का ही नाम देते हैं।
दोस्तों, हम सबको गिव एंड टेक नियम अपनाना चाहिए। हमें दूसरे लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा खुशियाँ बांटनी चाहिए। ये बात हमें हमेशा याद रखनी चाहिए कि जितना हम दूसरे लोगों को खुशी देंगे उतनी ही दुगनी होकर खुशियाँ हमारे पास लौटेंगी। हमेशा अपने अंदर आत्मविश्वास से भरे रहे। आत्मविश्वास एक ऐसी चीज़ है जिससे खुशियाँ मैग्नेट की तरह हमारे पास वापस आ जाएंगी। खुश रहने के लिए आप मन पसंद सकारात्मक स्टोरीज बुक्स भी पढ़ सकते हैं। इन बुक्स को आप अपने साथी बना लीजिए और रोज़ कम से कम आठ से दस पेज पढ़ें। अगर जीवन में कोई भी घटना आपके साथ घटित हो और आपके सामने विकट परिस्थितियां आ जाए तो कभी भी निराश न हो और उन समस्याओं के समाधान के बारे में सोचना चाहिए, ना कि उस समस्या के बारे में आपके आपको सोचना चाहिए। ये खुशी पाने का एक रामबाण मंत्र है। हमेशा खुशी एक खूबसूरत सी मुस्कुराहट अपने चेहरे पर रखें। जब भी किसी से मिलें तो चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कुराहट हो। ऐसा करने से आप अपने आसपास के वातावरण खुशनुमा बना सकते हैं। और लास्ट में मैं यही कहूँगी, जब कभी आप उदास हो, आपको डिप्रेशन हो और आप अपने अतीत की उन बातों को याद करें जो आपके लिए खुशियाँ
लेकर आई हैं, आपके लिए खुशियाँ लेकर आई थी। ऐसा करने से आप बहुत ही रोमांचक और खुशी से भरा महसूस करेंगे। खुश रहने के लिए स्वास्थ्य भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। ज़रूरी है कि हमेशा आपको हेल्दी रहना चाहिए और इसके लिए आपको सुबह का नाश्ता एक राजा की तरह करना चाहिए, दोपहर का भोजन
एक राजकुमार की तरह करना चाहिए और रात का खाना एक भिखारी की तरह खाना चाहिए। इससे आपको हेल्थ अच्छी रहेगी और आप खुशियों से वंचित नहीं रहेंगे। फ्रेंड्स, खुशी को लेकर मेरे अंदर एक बहुत पुरानी कविता उमड़ घुमड़ रही है और वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि जैसे कहा जाता है कि खुशी जिसे ढूँढने की तलाश में हम पूरी ज़िंदगी बिता देते हैं, इन खामोशियों को हम अक्सर यूँ ही छिपा देते हैं। न जाने वो खुशी किस तरह इठलाते हुए हमारे द्वार पर आएगी। ये सोचते हुए हम बहुत से खूबसूरत पलों को गंवा देते हैं। ये वो मासूमियत है जिसे किसी मासूम बच्चे से पूछो, ये तो शख्सियत है जिसकी पहचान है उसी से पूछो। ये तो वो काबिलियत है जिसे पाने की लालच हर व्यक्ति के मन में है और ये तो खुदा की इनायत है जिसे की रियासत है उसी से पूछो, जिसके एहसास की खुशबू से हर पल खिल उठता है, जिसके रहमत से घर का कोना कोना महक उठता है। ये तो वो सुनहरा पंछी है जिसका कोई ठिकाना नहीं, मुस्कुराहट की लड़ियाँ बिखेरे बिखेर देता है। इस जीवन के समुद्र का ये वो प्यारा सा किनारा है जिसको लहरों ने अपने आशियाने से संवारा है। इस प्यारे से सागर का ना कोई ओर है ना कोई छोर है, उसी बरसती हुई बगिया में खुशी तो एक नाचता हुआ मोर है। दोस्तों, खुशियों की बस एक चाबी है जो कि हम सबका नज़रिया है। तो खुशियों को ढूँढने में हम अपना समय बर्बाद ना करें, उन्हें अपने चारों तरफ महसूस करें, क्योंकि इस सारे जहां में खुशियां बिखरी पड़ी हैं। हर चीज़ में खुशी है, तो अपना दिल खोलकर खुशियों का स्वागत करें और खुश रहें।
तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही और जल्दी हम नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।